वैसे देखा जाए तो हम में से लगभग हर कोई अपने बालों को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस है, क्योंकि स्किन केयर तो ठीक ठाक हो ही जाता है, लेकिन बालों का केयर ठीक से नहीं होता है और हेयर फॉल तो होता ही रहता है। इसीलिए मार्केट से हम अलग अलग प्रोडक्ट्स को भी ख़रीदते हैं और आज के वीडियो में ऐसा ही एक हेयर ऑयल का मैं रिव्यू लेकर आई हूँ। ये है पॉपुलर ब्रांड वेदिक्स का onion strength hair oil. Vedix एक ऐसा ब्रांड है जो हेयर केयर के ऊपर डिफरेंट प्रोडक्ट्स रेंज मार्केट में लाती रहती है और उसी का एक पॉपुलर ऑयल है, वो है Vedix onion strength hair oil. ये एक एंटी हेयर फॉल ऑयल है विथ amla एक्सट्रैक्ट। इसी के ऊपर है आज का मेरा ये review video. Let's start. So guys, सबसे पहले हम बात करेंगे इस प्रोडक्ट के पैकेजिंग और इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो Vedix onion strength hair oil आपको तीन रेंज में मिलेगा। एक है नॉर्मल वालों के लिए, दूसरा है ड्राई वालों के लिए और तीसरा है ऑयली वालों के लिए। मैंने जिसको ख़रीदा है ये है नॉर्मल वालों के लिए, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि ऑयली वालों के लिए भी मार्केट में वेदिक्स का Onion Hair Oil है। मैंने इसको फ्लिपकार्ट से ख़रीदा है और इसका जो क्वांटिटी है वो है 200 ml और इसका प्राइस था फोर थर्टी फोर रुपीज़। अगर आपके बालों में ड्राइनेस है तो आप ड्राई वालों का जो Onion STRENGTH HAIR OIL है वेदिक्स का, उसका ले सकते हो, और अगर आपके बाल ऑयली है तो आप ऑयली वालों वाला ले सकते हो। उनका प्राइस अलग अलग पड़ेगा। ड्राई का पड़ेगा five hundred and ninety nine rupees I think, और जो ऑयली वालों का है वो है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ और ये वेदिक्स के साइट पे आपको मिल जाएगा। तो ये प्रोडक्ट हमारे हेयर रूट्स को मजबूत करेगा, बालों में शाइन ऐड करेगा, डैमेज को रिपेयर करेगा, डैंड्रफ को कंट्रोल करेगा, हेयर फॉल को कंट्रोल करेगा और हेयर ग्रो में हेल्प करेगा और हेयर रीग्रो में भी हेल्प करेगा। तो वेदिक्स का ये जो ऑयल है इसके पैकेट के अंदर आपको ये वाला कागज़ भी मिल जाएगा। यहाँ पे ऑयलिंग के बेनिफिट, इस प्रोडक्ट का बेनिफिट और इनके कंपनी के सारे डिटेल्स, इनके और कौन-कौन से प्रोडक्ट्स है और कौन-कौन सा प्रोडक्ट लगाओगे तो आपको कैसा बेनिफिट मिलेगा, वो सारी चीज़ें लिखा हुआ है। सो टू हंड्रेड एम एल का प्राइस है फोर थर्टी फोर रुपीज़। मुझे ऐसा लगता है कि ये प्रोडक्ट थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, थोड़ा सा नहीं मतलब ज़्यादा ही कुछ एक्सपेंसिव है। वैसे वेदिक्स के जो रेंज है हेयर केयर के वो कस्टमाइज्ड है, इसीलिए शायद इनका प्राइस काफ़ी ज़्यादा हाई है, क्योंकि लगभग वेदिक्स के हर प्रोडक्ट ही कॉस्टली है बहुत ज़्यादा। तो गाइस चलिए अभी बात करते हैं मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा है इस तेल को लगाने के बाद। लेकिन उससे पहले कुछ एक चीज़ें मैं आप लोगों को बता दूं। अगर तेल को लगाने के बाद आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉलिंग हो रही है, बाल बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, तो इस तरीके से तेल को लेकर आप एक छोटे से कटोरी में रख दीजिए और उसके बाद अगर आपके पास कोई भी छोटा सा ड्रॉपर है उसको लीजिए और उस ड्रॉपर के अंदर तेल को ले लीजिए और उसको फिर आप अपने स्कैल्प में लगाइए। इससे आपके स्कैल्प में आप आसानी से तेल को लगा पाओगे, तेल आसानी से फैल भी जाएगा और टैंगल भी नहीं बनेगा, क्योंकि तेल लगाने के बाद नॉर्मली हम अपने बालों को बहुत ज़्यादा घिसते हैं, जिसकी वजह से ज़्यादा हेयर फॉल होता है। तो अगर आप इस तरीके से लाइटली तेल को अपने बालों में लगाओगे तो आपका हेयर फॉल भी कम होगा।
After applying the oil for first time मेरा सबसे पहला इंप्रेशन ये है कि ये ऑयल ना एकदम लाइट वेट नहीं है, काफ़ी भारी कंसिस्टेंसी वाला तेल है, इसलिए ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। लगाने के बाद हाथ में अभी भी स्टिक हुआ है, मतलब अब आप बालों में लगाने के बाद भी हाथ में है। अनियन का स्मेल जितना नहीं आ रहा है, मुझे इसमें से ना essential oil का कुछ स्मेल आ रहा है, पता नहीं कि इसमें essential oil डाला हुआ है कि नहीं। इंग्रेडिएंट्स मैंने अभी तक चेक नहीं करा है, तो जब मैं चेक करूँगी तब देखूँगी। थोड़ा सा ही लगा है मुझे अभी, अभी रात में मैंने इसको लगाया है, तो ये देखूँगी कि ओवरनाइट रखने पर कैसा इम्पैक्ट आता है और अगर साइनस की प्रॉब्लम है जिनको, वो इसको ओवरनाइट रख सकते हैं कि नहीं। इसको टेस्ट करने के लिए मैंने इसको रात में लगाया है।
Vedix onion hair oil में बहुत सारे essential oil डाला गया है, जैसे सिडारवुड essential oil है, इसमें टी ट्री essential oil है और इसमें सनफ्लावर ऑयल है, अर्गन ऑयल है, कोकोनट ऑयल है, ब्राह्मी है, bhringraj है, yadtimadhi है, amla है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इनको अगर एक साथ मिक्स करके बालों में लगाया जाता है तो हमारे बालों में डेफिनेटली एक अच्छा इम्प्रूवमेंट देखने को मिलता है। अगर आप चाहें तो इस तरीके के सारे इंग्रेडिएंट्स को इकट्ठा करके घर पे ही एक बूस्टर ऑयल तैयार कर सकते हो अपने बालों के लिए। लेकिन बहुत सारे लोगों के पास ये फ्रेश इंग्रेडिएंट्स नहीं रहते हैं, जिसकी वजह से वो मार्केट से इस तरीके के तेल को ख़रीदते हैं। तो सबसे पहले जब इस तेल को मैंने लगाया था, जिस दिन लगाया था उस दिन मैंने थोड़ा सा इसको टेस्ट किया था अपने कान के पीछे लगाकर। आप भी ये कर सकते हो, जब भी नया प्रोडक्ट खरीदोगे उसको आप अपने कान के पीछे लगाकर तीन से चार घंटा रखिए। अगर खुजली वगैरह नहीं हो रहा है, एलर्जिक रिएक्शन नहीं हो रहा है, इसका मतलब वो आपको सूट कर गया है। इस तेल को मैंने 21 डेज़ के लिए अप्लाई किया था अपने बालों में। तो फर्स्ट वीक में मैंने इस तेल को ओवरनाइट रखा था। ओवरनाइट रख के मैं देख रही थी, मतलब day one, day two, day three, तीन दिन लगातार मैं इस तेल को रात में लगा रही थी और शैम्पू मैंने नहीं करा था। फोर्थ डे पे मैंने शैम्पू करा, फिर फोर्थ डे के रात में मैंने फिर से तेल को स्कैल्प में और बालों में लगाया। फिफ्थ डे में भी सेम किया और सिक्स डे में भी सेम किया और उसके बाद सेवेंथ डे में जाके मैंने शैम्पू किया। तो इस तरीके से सेकेंड वीक में और थर्ड वीक में आ, मैंने इस तेल को लगाने का जो प्रोसेस है इसी तरीके से मैंने रिपीट करा। अभी अगर मैं अपने बालों का कंडीशन बताऊं तो they are quite healthy, major कोई प्रॉब्लम मुझे फील नहीं हो रही है फ़िलहाल अपने बालों को लेकर। हेयर फॉल बहुत ही मिनिमम है और मेरे बालों की डेंसिटी बहुत ही अच्छी हो गई है और बालों में एक ग्लॉज आया है, शाइन आया है जो बीच में मिसिंग हो गया था। तो इस तेल को जैसे एक कंपनी ने यहाँ पे लिखा है कि इस तेल को लगाने के बाद आपके बालों में एक शाइन आएगा, आपके बाल स्मूथ होंगे, मॉइस्चराइज होंगे। येस it is true, ऐसा हुआ है। हेयर फॉल कंट्रोल हो जाएगा, येस हेयर फॉल भी कंट्रोल हुआ है, डैंड्रफ नहीं रहेगा। मेरे स्कैल्प में पहले से ही डैंड्रफ नहीं थे। हेयर रीग्रोथ का मैं कुछ नहीं बता सकती, लेकिन यहाँ पे अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो मेरे स्कैल्प में बहुत सारे बाल आए हैं। कोविड के बाद जब मैंने वैक्सीन लिया था उसके बाद मेरे स्कैल्प के सामने की तरफ काफ़ी हेयर फॉल हुए थे, अभी वो वो जगह एकदम रिपेयर हो गया है, बहुत सारे छोटे छोटे बाल आए हैं, लेकिन ये 21 डेज़ में नहीं आए हैं। अगर आपको भी हेयर रीग्रो करना है तो आपको भी लंबे समय तक अपने बालों के पीछे ऐसे ही पड़े रहना पड़ेगा और उसको केयर करते रहना पड़ेगा। And look at the density of my hair, आप लोग देख के ही समझ जाओगे कि काफ़ी हेल्दी हो गए हैं मेरे बाल। तेल को लगाने के बाद एलर्जिक रिएक्शन वगैरह नहीं हुआ है, हेयर फॉल भी इंक्रीज़ नहीं हुआ है। और मुझे एक प्रॉब्लम हुई है, ओवरनाइट रखने के बाद ठंड लग गई है, क्योंकि इसमें bhringraj, amla, yadtimadhi वगैरह है, तो बाल रात में लगा कर रखने के बाद अगर आपको साइनस की प्रॉब्लम है तो ठंड आपकी बढ़ सकती है। And this oil is very very sticky, जितना दिन रखोगे उतना ज़्यादा स्टिकीनेस बढ़ेगा, तो इसीलिए इस तेल को एक दिन लगा के ओवरनाइट रख के अगले दिन शैम्पू कर देना ही बेटर रहेगा, क्योंकि ये थोड़ा सा भारी कंसिस्टेंसी वाला तेल है। तो अगर आप एक ऐसा तेल ढूंढ रहे हो जो बहुत सारे जड़ी बूटी को डाल के बनाया गया है, जिसमें sulphate, paraben, artificial fragrance, colour वगैरह नहीं है, जो एक कोल्ड प्रेस्ड तेल हो, तो इस तेल को आप ले सकते हैं। मुझे ये तेल ठीक ठाक लगा, इतना ख़राब नहीं लगा। अच्छा, ये वीडियो एकदम Sponsored नहीं है, this is non sponsored video. One problem I feel, this is very very costly oil, four thirty four rupees for two hundred M L. मुझे ऐसा लगता है कि मिडिल क्लास के लिए ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। हालांकि वेदिक्स का जो रेंज है उसको अगर हम देखें तो इसके लगभग सारे प्रोडक्ट्स ही बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। लेकिन इसका एक और भी प्रॉब्लम है, जितने दिनों तक वेदिक्स का प्रोडक्ट हम बालों में लगाते हैं उतने दिनों तक ही ये काम करेगा, और जब हम लगाना छोड़ देंगे तो ये फिर वैसा ही हो जाएगा। और जैसा ये कंपनी प्रॉमिस करती है, लंबे चौड़े एक लिस्ट हमारे हाथ में डाल देती है कि बहुत कुछ होगा, बहुत कुछ नहीं भैया, जितना मतलब नॉर्मल हर तेल करता है उतना ही है। और टू हंड्रेड एम एल का ऐसे नेचुरल हर्बल ऑयल आपको और भी कम दाम में मार्केट में मिल सकता है, तो इसका भी ऑल्टरनेट मार्केट में है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो ये तेल थोड़ा सा कॉस्टली है। हेयर रीग्रोथ का तो मैं कुछ नहीं बता सकती, लेकिन बाकी सारी चीज़ें मुझे ठीक ठाक लगे हैं। वीडियो से रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो गाइस कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो। फिलहाल मेरे इतने ही हेयर फॉल हो रहा है, they are very very less. So that's all for today, thanks for watching, bye.